नमस्कार दोस्तों, मैं दामोदर शर्मा AmritKripa यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। चर्चा करेंगे अपन june 2023 के current affairs की अगली क्लास को ही बात करेंगे अगली क्लास की, जिसमें अपन चर्चा क्या करेंगे, महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी है उसकी अपन बात करेंगे। उसमें नए अवसर पैदा किए हैं, इसमें कितने मेट की जो मेट हैं उसकी राशि को बढ़ाया गया, कितनी राशि बढ़ाई है उसकी अपन बात करेंगे। वीर शिरोमणि महाराज प्रताप बोर्ड का गठन किया गया मुख्यमंत्री के द्वारा, उसमें कितने सदस्य होंगे उसकी अपन चर्चा करेंगे। आइडिया टू स्टार्टअप कार्यक्रम लॉन्च किया गया, इसकी अपन बात करेंगे। महारानी अवनीबाई लोधी विकास बोर्ड का गठन किया मुख्यमंत्री के द्वारा, इसके योगदान की बात करेंगे कि अवनी लोधी ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में खूब योगदान दिया, उसके विकास बोर्ड का गठन किया गया। एक कल्चरल क्लब जवाहर कला केंद्र की तर्ज पर एक नया कल्चरल क्लब बनाया जा रहा है राजस्थान में, कहाँ पर बनेगा उसकी बात करेंगे। उत्कृष्ट खिलाड़ी अवार्ड किसे दिया गया राज्यपाल के द्वारा, उसकी बात करेंगे। और चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार किसे दिया गया, इनकी बातचीत करेंगे। और भी बहुत सारे क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान देना, वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और क्लास को शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत राजस्थान में नियोजित मेट की प्रति दिवस मजदूरी बढ़ाकर कितनी कर दी है। जो महा जिसको आप मनरेगा बोलते हैं, नरेगा बोलते हैं, उसकी बात कर रहा है। महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम है, उसके तहत ये उस समय की सरकार की बड़ी योजना थी गरीब परिवारों को, गरीब लोगों को, गांव के गरीब लोगों को रोजगार देने की। और उस योजना के तहत एक मेट भी होता है, वहां पर मेट लगा होता है उसके ऊपर, और उस मेट की जो राशि है ना, उसकी प्रतिदिन की मजदूरी है ना, उसको बढ़ाया गया। कितनी की गई है वो दो सौ पचपन रुपये कर दिए। प्रतिदिन की राशि को बढ़ा के कितनी कर दी है, दो सौ पचपन रुपये कर दिए। कितना से बढ़ा के कर दिए याद रखना, पहले दो सौ चालीस थी और दो सौ चालीस से बढ़ा के कितनी कर दी है, दो सौ पचपन कर दी है। दोनों की बातें याद रखना, पहले कितनी थी अब कितनी कर दी, दोनों बात याद रखना। पहले दो सौ चालीस थी, अब बढ़ा के उसको दो सौ पचपन कर दिया। किसकी, मेट की प्रति दिवस की मजदूरी को बढ़ा दिया है। समझे कि नहीं समझे? तो इसके बारे में पूछे तो बता देना, महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम है, गांवों के लोगों को रोजगार दिलाने के लिए है। अगला क्वेश्चन है, लोक कलाओं से जुड़ी विभिन्न जातियों एवं वर्गों के उत्थान के लिए राज्य में किस बोर्ड का गठन किया गया है? लोक कलाओं को वापस जागृत करने के लिए, उसकी जातियां, उनके वर्गों के उत्थान के लिए राजस्थान सरकार ने एक बोर्ड गठन किया है और उस बोर्ड का नाम है लोक कला विकास बोर्ड का गठन किया है। किस बोर्ड का गठन किया? लोक कला विकास बोर्ड का गठन किया। इसमें अध्यक्ष उपाध्यक्ष सहित सात सदस्य होंगे। कितने सदस्य होंगे? सात सदस्य होंगे। तो इनमें सदस्य भी पूछे तो बता देना, और कितने होंगे? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष प्लस सात सदस्य होंगे, मतलब कुल कितने होंगे? कुल नौ सदस्य हो जाएंगे दोस्तों। कुल कितने हो जाएंगे? नौ सदस्य होंगे। और लोक कलाओं और उनकी जातियों के उत्थान के लिए लोक कला विकास बोर्ड का गठन किया गया है। पक्का अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ये आने वाली एग्जाम के अंतर्गत आपको पक्का मिलेगा। लोक कलाओं के विकास के लिए, उनकी जाति, उनके वर्गों के उत्थान के लिए है। अच्छा, इसके ऑप्शन में देखना, थार क्षेत्र विकास बोर्ड का गठन किया गया। कल की क्लास में मैंने बताया था थार क्षेत्र विकास बोर्ड का गठन किया गया। और इसमें जिले कौन कौन से हैं? इसमें चूरू जिला है, हनुमानगढ़ है, इसमें बीकानेर है, बाड़मेर है, जोधपुर है और जैसलमेर है। इन जिलों को थार क्षेत्र विकास कार्यक्रम में शामिल किया और इनका विकास किया जाएगा। एक था गिग वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड, जो असंगठित जो क्षेत्र में प्राइवेट कंपनियों में जो लोग काम करते हैं उनके लिए गिग वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड का गठन किया। पुराने वीडियो में देखना, मैंने इसके बारे में बता रखा है। ब्रज क्षेत्र धार्मिक विकास बोर्ड का गठन किया है, मतलब भरतपुर, धौलपुर, कौन कौन से जिले आएंगे इसमें? भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, इन जिलों के जो धार्मिक स्थान हैं उनके विकास के गठन किया। इसमें भी सात सदस्य होंगे। कितने सदस्य होंगे दोस्तों? सात सदस्य होंगे। तो इतने बारे में, इसके बारे में पूछे तो बता देना। इन चारों ऑप्शन के बारे में यदि आप चर्चा करोगे तो चारों को देख लेना। और लोक कलाओं और उनकी जाति, उनके उत्थान के लिए जो बोर्ड का गठन किया वो लोक कला विकास बोर्ड का गठन किया गया है। तो इस एक प्रश्न में भी आपको खूब सारी बात पूछ सकता है दोस्तों, पूछे तो आप बता देना कौन से बोर्ड का गठन किया, क्योंकि वर्तमान में ये विकास बोर्ड है ना, उनके बहुत सारे गठन हुए हैं। पीछे ही गाड़िया लोहार विकास बोर्ड का गठन किया गया था, एक गुरु नानक विकास बोर्ड का गठन किया गया था, उससे पहले वीर तेजाजी विकास बोर्ड का गठन किया गया था। खूब सारे विकास बोर्ड का गठन किया गया है, तो उनके बारे में पूछ सकता आने वाले एग्जाम के अंतर्गत। तो पुराने वीडियो देखना, उसमें सारे विकास बोर्ड की बात की है। अब नया विकास बोर्ड और भी गठन किया है, लोक कला विकास बोर्ड का गठन किया है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में चिकित्सा विभाग द्वारा जारी निरोगी राजस्थान अभियान रैंकिंग में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? निरोगी राजस्थान अभियान के अंतर्गत राजस्थान का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? इसकी बात करोगे दोस्तों, इसमें जयपुर प्रथम स्थान पर रहा है। कौन सा जिला? जयपुर प्रथम स्थान पर रहा है। देखो, निरोगी राजस्थान अभियान योजना, इसकी शुरुआत कब हुई थी? निरोगी राजस्थान अभियान योजना की शुरुआत सत्रह दिसंबर 2019 को हुई थी। कब हुई थी? 17 दिसंबर 2019 को इसकी शुरुआत हुई है और इस योजना के अंतर्गत जयपुर जिले को प्रथम स्थान दिया गया। प्रथम स्थान मिला है क्योंकि इसकी जो रैंकिंग आई है ना, उसके अंतर्गत जयपुर प्रथम स्थान पे आया दोस्तों। दोनों बातें याद रखना, निरोगी राजस्थान अभियान योजना की शुरुआत 17 दिसंबर 2019 और उसमें कौन सा जिला प्रथम स्थान पे आया? जयपुर जिला प्रथम स्थान पे आया है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में जवाहर कला केंद्र जयपुर की तर्ज पर नया कल्चरल क्लब कहाँ बनाया जाएगा? जवाहर कला केंद्र जो जयपुर में है, रंगमंच के नाम से प्रसिद्ध भी है, वहां पर अलग अलग प्रकार के कार्यक्रम किए जाते हैं। उसी की तरह कल्चर क्लब का स्थापना बीकानेर में की जाएगी दोस्तों। कहाँ की जाएगी? बीकानेर में की जाएगी। जवाहर कला केंद्र जयपुर में ही है और उसी की तर्ज पर बीकानेर में कल्चरल क्लब की स्थापना की जाएगी। पूछे तो बता देना बीकानेर के बारे में कि मुख्यमंत्री ने कहाँ बनाने की घोषणा की है कल्चरल क्लब, जवाहर कला की तर्ज पर बीकानेर में की है। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल कलराज मिश्र ने तीरंदाजी में किस उत्कृष्ट खिलाड़ी को खिलाड़ी उत्कृष्ट अवार्ड से सम्मानित किया है? अभी वर्तमान में दो या दस दिन पहले की बातें हैं, राज्यपाल कलराज मिश्र ने उत्कृष्ट खिलाड़ी के रूप में एक तीरंदाजी को चयन किया, उसका नाम है भगवती जाखड़। क्या नाम है दोस्तों? भगवती जाखड़ को उत्कृष्ट खिलाड़ी के रूप में इसे पुरस्कार से सम्मानित किया। अवनी लेखरा के बारे में आप सब जानते हैं, निशानेबाज है। मंजू चौधरी नहीं, अवनी भगवती जाखड़ है जिसको उत्कृष्ट खिलाड़ी के रूप में चयन किया है। अगला क्वेश्चन है, लघु एवं छोटे हस्तशिल्प उद्यमियों व निर्यातकों को प्रोत्साहित करने के लिए भारतीय डाक विभाग किस संस्था के साथ एमओयू करेगा? मतलब है जो लघु और कुटीर उद्योग हैं उनके लिए, उनके उद्यमियों, उनके निर्यातकों को प्रोत्साहित करने के लिए राजस्थान में भारतीय डाक विभाग एक संस्था के साथ ना एमओयू करेगा। किसके साथ करेगा वो भी आप देखना दोस्तों। देखो ऑप्शन देखो, राजीविका का नाम बहुत चर्चा में रहता है, राजीविका के बारे में सब जानते हैं। बाड़मेर वाली रूमा देवी राजीविका की ब्रांड एम्बेसडर है, इसके बारे में आप याद रखना। और एक है लघु उद्योग भारती ग्रामीण गैर कृषि अभिकरण, इसको रूडा बोलते हैं। ये ग्रामीण क्षेत्र के बेरोजगार युवकों को रोजगार के, के काम करती है। राजस्थान लघु उद्योग निगम राजसीको के नाम से बोलते हैं इसको, राजसीको। अच्छा, इसका उत्तर क्या होगा? लघु उद्योग भारती के साथ एमओयू किया है दोस्तों। इन दोनों संस्था के बारे में जानते हैं। राजस्थान लघु उद्योग निगम ये ये उद्योगों को ऋण देने का काम करती है राशि को, और ये अलग अलग प्रकार के कार्यक्रम संचालित करती है, कुटीर उद्योगों के लिए काम करती है, राशि को करती है। जैसे इनकी योजना सेम्पेक्स योजना है, कई प्रकार की है, भूतपूर्व सैनिकों के लिए भी है, बेरोजगार युवकों के लिए भी है, ग्रामीण महिलाओं के लिए भी योजना इसके लिए है।
टेक्नोक्रेट योजना है या सेम्पेक्स योजना है, ये राजसीको की योजना है। और ये लघु उद्योग भारती है ना, इसके साथ में ग्रामीण भारतीय डाक विभाग ने एमओयू करेगा कि गृह शिल्प और कुटीर उद्योग को बढ़ावा देने के लिए, उनके निर्यात, उनके प्रोत्साहित करने के लिए एमओयू करेगा, लघु उद्योग भारती के साथ करेगा। तो पूछे तो बताना किसके साथ करेगा, ये लघु उद्योग भारती के साथ करेगा। मतलब क्यों करेगा ये भी समझना। जोधपुर क्षेत्र है ना, ये लघु और कुटीर उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, हैंडीक्राफ्ट के लिए जोधपुर प्रसिद्ध है। तो जोधपुर क्षेत्र में जो लघु उद्योग और कुटीर उद्योग है ना, उनके प्रोत्साहित करने के लिए, उनके निर्यातकों को बढ़ावा देने के लिए ये लघु उद्योग भारती है ना, जोधपुर के अंतर्गत भारतीय डाक विभाग के साथ एमओयू करेगा। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वीर शिरोमणि महाराज महाराजा प्रताप बोर्ड के गठन को मंजूरी प्रदान की है। इस बोर्ड में कुल कितने सदस्य होंगे? पहली बात तो ये याद रखना, अभी मैंने पुराने वीडियो में आपको बताया था कि अभी वर्तमान में कई विकास बोर्डों का गठन किया जा रहा है। तो महाराणा प्रताप विकास बोर्ड का गठन किया गया है और महाराणा प्रताप विकास बोर्ड का गठन किया है तो उसमें कुल कितने सदस्य होंगे ये भी याद रखना। इसमें नौ सदस्य होंगे दोस्तों। कितने सदस्य होंगे? नौ सदस्य होंगे और एक अध्यक्ष होगा, एक उपाध्यक्ष होगा और सात गैर सरकारी सदस्य होंगे। कौन होंगे? सात गैर सरकारी सदस्य होंगे। तो इनका याद रख लेना, अध्यक्ष सहित कितने होंगे? अध्यक्ष उपाध्यक्ष सहित नौ सदस्य हो जाएंगे। किसके अंतर्गत? वीर शिरोमणि महाराज प्रताप विकास बोर्ड के अंतर्गत। तो आप पूछे बताना, महाराणा प्रताप विकास बोर्ड का गठन भी कर दिया और पिछले वीडियो में आपको बताया लोक कला मंडल विकास बोर्ड का गठन कर दिया, कई विकास बोर्डों का गठन किया है। इसके बारे में पूछे तो आप बता देना दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय द्वारा राजस्थान को पवन ऊर्जा के क्षेत्र में कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया है? पवन ऊर्जा के क्षेत्र की बात कर रहा है। पवन ऊर्जा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने पर राजस्थान को प्रथम स्थान दिया है। मतलब राजस्थान में पवन ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए नए नए संयंत्र लगाए गए हैं राजस्थान सरकार के द्वारा भी और भारत सरकार के द्वारा भी। इसलिए राजस्थान को पवन ऊर्जा के क्षेत्र में अच्छा कार्य करने के कारण और राजस्थान को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किसने? केंद्रीय नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा है। समझे कि नहीं समझे? यहां पर आपको एक याद बात रखनी है, एक तो होते हैं परंपरागत ऊर्जा के स्रोत और एक होते हैं गैर परंपरागत।
गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत। यहां पर एक बात याद रखना, एक आएगा जल विद्युत। औरों के बारे में तो आप जानते हैं, जल विद्युत यदि आप इंडिया के अंतर्गत पढ़ते हैं तो जल विद्युत आता है गैर परंपरागत में आता है। भारत में जल विद्युत किस में आता है? गैर परंपरागत में आता है इंडिया में। लेकिन राजस्थान में जल विद्युत परंपरागत में आता है, ये बात आप याद रखना। राजस्थान में आप पढ़ोगे तो राजस्थान में जल विद्युत किस में आएगा? परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों में आता है। परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों पर सरकार बढ़ावा नहीं देती है। और गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों में सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस, बायोमास ये आते हैं। और भारत, भारत में जल विद्युत है वो गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है और ये पवन ऊर्जा भी गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। सौर ऊर्जा उत्पादन में राजस्थान का देश में पहला स्थान है, पवन ऊर्जा में चौथा स्थान है। तो पवन ऊर्जा में उत्कृष्ट कार्य करने पर ना राजस्थान को कौन सा पुरस्कार दिया है? प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की किस संस्थान द्वारा सफल उद्यमियों के निर्माण की दृष्टि से 12 सप्ताह का आइडिया टू स्टार्टअप कार्यक्रम शुरू किया है? किस संस्थान ने शुरू किया? देखिए दोस्तों, ये शुरू किया दोस्तों आईआईएम उदयपुर ने शुरू किया है। किसने शुरू किया? आईआईएम उदयपुर ने शुरू किया है। इसको, इस प्रश्न को यूं समझना, जो आईआईएम उदयपुर है, इस आईआईएम उदयपुर ने इसका इंक्यूबेशन सेंटर है, उस सेंटर ने सफल उद्यमियों के निर्माण की दृष्टि से 12 सप्ताह का आइडिया टू स्टार्टअप कार्यक्रम शुरू किया। कैसे शुरू किया ये भी याद रखना। ने एक संस्था है मून पेन्योर संस्थान के सहयोग से सहयोग से ये सफल उद्यमियों के निर्माण के लिए, नए नए उद्यमी को खोजने के लिए, उन जो पुराने उद्यमी हैं उनको अलग अलग आइडिया देने के लिए ये पुरस्कार, ये एक स्टार्टअप 12 सप्ताह का आइडिया टू स्टार्टअप कार्यक्रम शुरू किया है। तो उद्यमशीलता के विचारों को वास्तविकता में बदलने के लिए, जो उद्यमी हैं उनके विचारों को वास्तविकता में बदलने के लिए, वह सफल उद्यमियों की खोज के लिए 12 सप्ताह का आइडिया टू स्टार्टअप कार्यक्रम शुरू किया। किसने? आईआईएम उदयपुर ने शुरू किया दोस्तों। पूछे बताना इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार के अंतर्गत सर्वश्रेष्ठ स्वयं सहायता समूह एनजीओ का पुरस्कार किस समूह को प्रदान किया है? पहली बात तो याद रख लेना, जगदीप धनखड़ झुंझुनू के किठाना गांव के हैं।
किठाना गांव के रहने वाले हैं, झुंझुनू जिले के हैं और ये राजस्थान के व्यक्ति हैं और जो राज्यसभा है उसके सभापति भी हैं। इन्होंने राष्ट्रीय जल पुरस्कार के अंतर्गत एक स्वयं सहायता समूह है जिसको सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित किया है। कौन सा है? वो है अर्पणा सेवा संस्थान जयपुर है दोस्तों। कौन सा? अर्पणा सेवा संस्थान एक एनजीओ है। इसको उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने इसको जल पुरस्कार के लिए सर्वश्रेष्ठ समूह सहायता समूह घोषित का पुरस्कार भी इसको दिया है। इसने सेवा की है, इसने जल को बचाने के लिए काम किया, तो राष्ट्रीय जो जल जल पुरस्कार है उसके लिए इस समूह सहायता है अर्पणा सेवा संस्थान उदयपुर, इसको ना पुरस्कार से सम्मानित किया है। किसने? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने किया है। इसके बारे में पूछे तो आप बता देना दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री ने कहा अत्याधुनिक इंडोर शूटिंग रेंज के निर्माण के लिए चौदह करोड़ रुपए के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है। यूं समझना, अभी राजस्थान पुलिस पुलिस है उसकी जो फायरिंग रेंज है उसको बढ़ाने के लिए, फायरिंग रेंज को बढ़ाने के लिए राजस्थान पुलिस अकादमी जयपुर के अंतर्गत ना एक नया शूटिंग रेंज घोषित किया। दोस्तों याद रखना, राजस्थान पुलिस की फायरिंग रेंज को बढ़ाने के लिए राजस्थान पुलिस अकादमी है कहाँ पर? जयपुर में, जिसमें शूटिंग रेंज एक नया इंडोर शूटिंग रेंज के निर्माण की मंजूरी दी है। कितने करोड़ रुपए की? चौदह करोड़ रुपए के प्रस्ताव की मंजूरी दी है। समझे कि नहीं समझे? अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री ने महारानी अवनीबाई लोधी विकास बोर्ड बनाने की घोषणा किस जिले में की है? अभी मैंने बात बताई थी दोस्तों, अभी नए नए विकास बोर्ड बनाए जा रहे हैं और ये महारानी अवनीबाई लोधी विकास बोर्ड का गठन किस जिले में किया जा रहा है? ये अवनीबाई लोधी धौलपुर जिले की दोस्तों। ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्रांति में इनका बहुत बड़ा योगदान था। इसके लिए उसको याद करने के लिए और इसी अवनीबाई लोधी के कारण है ना कौन कौन से समाज को फायदा होगा ये भी याद रखना। अवनीबाई लोधी के लिए इस लोधी समाज है, लोधा समाज है, कश्यप समाज है, कश्यप है, लोधी है या लोधा समाज है या <clears throat> केवट समाज है, सिद्ध समाज है। इन समाजों के विकास के लिए, उन समाजों को उत्थान के लिए ये अवनीबाई लोधी विकास बोर्ड का गठन किया है। ये ये समाज के नाम आ सकते हैं, कौन कौन से समाजों के लिए लोधी, लोधा, कश्यप, केवट, सिद्ध समाज है, इनके लिए ना, इनके विकास के लिए ये धौलपुर जिले में अवनीबाई लोधी विकास बोर्ड का गठन किए की मंजूरी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दी है। इनका योगदान क्या था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के अंतर्गत योगदान था। इसके बारे में पूछे तो आप बता देना दोस्तों इसके बारे में।
धौलपुर जिले में ही पहले मैंने पुराने वीडियो में आपको बताया था, एक परियोजना की भी घोषणा की मंजूरी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दी है और ये अवनीबाई लोधी विकास बोर्ड का गठन भी किया है। अगला, मुख्यमंत्री ने किस स्तर पर रोड सेफ्टी टास्क फोर्स गठित करने की मंजूरी दी है? देखो, रोड सेफ्टी टास्क फोर्स क्यों मंजूरी दी है? रोड सड़क दुर्घटना को कम करने के लिए, सड़क दुर्घटना में कम से कम मृत्यु होने के लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने रोड सेफ्टी टास्क फोर्स गठन करने की मंजूरी किस स्तर पर की है? ये जिला स्तर पर की है दोस्तों। किस स्तर पर की है? जिला स्तर पर की है। जब भी जिला स्तर पर इनका गठन होगा तभी तो सड़क दुर्घटना में लोगों की मृत्यु को रोका जाएगा, क्योंकि सड़क दुर्घटना में राजस्थान का सीकर जिला प्रथम स्थान पर आया था मृत्यु के अंतर्गत भी। तो अब जिला स्तर पर रोड सेफ्टी टास्क फोर्स गठन करने की मंजूरी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दी है, जिससे सड़क दुर्घटना पर अंकुश लगाया जा सके, इसके लिए इसकी मंजूरी दी है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में में विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने ग्लोबल स्टोन टेक्नोलॉजी फोरम 2023 का उद्घाटन किया? ग्लोबल स्टोन टेक्नोलॉजी का नाम आए ना, सीधा चले जाना राजसमंद, क्योंकि मार्बल उत्पादन में राजसमंद जिले का प्रथम स्थान है और मार्बल के लिए ग्लोबल स्टोन टेक्नोलॉजी 2000 फोरम 2023 का उद्घाटन किसने किया? विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने किया। अगला, विश्व खेल पत्रकार दिवस कब मनाया जाता है? खेल पत्रकार दिवस 2 जुलाई को मनाया जाता है दोस्तों। कितनी जुलाई को मनाया जाता है? 2 जुलाई को खेल पत्रकार दिवस मनाया जाता है। अगला, भारतीय क्रिकेट टीम के नए मुख्य जर्सी प्रायोजक के रूप में किसे चुना गया है? पहले कौन था, अब कौन था, देखना। एक बात याद रख लेना, भारतीय क्रिकेट टीम की जो नई जर्सी आएगी ना, उस पर ड्रीम इलेवन का नाम आएगा, क्योंकि जर्सी का नया प्रायोजक किसे बनाया गया है? ड्रीम इलेवन को बनाया है। ड्रीम इलेवन के बारे में आप सब जानते हो, तो इस ड्रीम इलेवन का भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य जर्सी जो प्रायोजक होगा ना, उसके लिए ड्रीम इलेवन को चुना गया है। अगला, भारत के नए सोलिसिटर जनरल कौन है? सब जानते हो, बता सकते हो। भारत के नए सोलिसिटर जनरल तुषार मेहता है दोस्तों। कौन है? तुषार मेहता भारत के नए सोलिसिटर जनरल हैं। तो आज दोस्तों मैंने इतनी सारी वीडियो की बात की है, वीडियो पसंद आए शेयर करना, लाइक करना। आज के लिए धन्यवाद। ओके।